गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स अपन लोग 1935 के अधिनियम की कुछ खासियतों को देख चुके थे लास्ट टर्म पर और प्रोपोज्ड ऑल इंडिया फेडरेशन के कंसेप्ट को देख चुके थे डिटेल में। उसकी क्या क्रिटिसिज्म हमें देखने को मिलती हैं, क्या उसकी आलोचनाएँ हमें देखने को मिलती हैं, वो हम लोग देख चुके थे। आज हम लोग ले रहे हैं safeguards एंड रिजर्वेशंस। यदि ये पूछा जाए कि safeguards या रिजर्वेशंस क्या होते हैं तो इसको सीधे साधे शब्दों में हम ये कहेंगे कि ये वो उपाय होते हैं जो किसी भी सरकार के द्वारा संकट से बचने के लिए इन उपायों को अपनाया जाता है। संवैधानिक दृष्टि से ये रक्षा कवच वे रुकावटें हैं जिनके द्वारा संविधान के बनाने वाले कई अवांछनीय मनोवृत्तियों को, प्रवृत्तियों को रोकते हैं। जैसे अमेरिका के संविधान में ये जो रक्षा कवच अपनाए गए, ये क्रांतिकारी प्रवृत्तियों को रोकने के लिए अपनाए गए, परंतु तत्कालीन ब्रिटिश सरकार ने भारत में अपने हितों की रक्षा के लिए इन्हें अपनाया और इसीलिए जो भारतीय राष्ट्रवादी थे उन्होंने इसे अभी राष्ट्रवाद और लोकतंत्र के विरुद्ध समझा और इसलिए इनका विरोध किया। हालाँकि ब्रिटिश सरकार ने इन विरोधों की, इन जो विपक्ष में जो तर्क थे उनकी कोई परवाह न करके जो अल्पमत लोग थे, सार्वजनिक सेवाओं और अपने हितों की रक्षा के लिए उन्होंने इनको 1935 के एक्ट में बनाए रखा। अब 1935 के अधिनियम में कौन-कौन से रक्षा कवच और कौन-कौन से संरक्षण के लिए कदम उठाए गए थे, कौन-कौन सी इसमें क्लॉजेस हमें देखने को मिलते हैं, तो इसमें हम सबसे पहला लेंगे प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, गिरजाघर और कबीलों के मामले। तो संघ में इन सब मामलों का जो शासन है वो वायसरॉय की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी, जो कार्यकारिणी परिषद थी, उसके अनुत्तरदायी सांसदों के हाथ में दे दिया गया। वे सब संघीय सभा के प्रति इन मामलों के शासन के लिए उत्तरदायी नहीं थे, बल्कि वे सब केवल गवर्नर जनरल के प्रति ही उत्तरदायी थे और गवर्नर जनरल इन मामलों के शासन में अपनी स्वेच्छाचारी शक्तियों का प्रयोग कर सकता था और गवर्नर जनरल के लिए ये ज़रूरी नहीं था कि वह अपने मंत्रियों से इन विषयों से संबंधित मामलों के ऊपर कोई परामर्श करे। इस तरह से सैनिक और विदेशी मामलों के ऊपर भारतीयों को किसी भी प्रकार का अधिकार नहीं दिया गया था। दूसरा जो मसला हम ले रहे हैं, वह है फाइनेंस से जुड़ा हुआ, वित्त से जुड़ा हुआ। हालाँकि वित्त विभाग को मंत्रियों के हवाले कर दिया गया था, लेकिन जो वास्तविक स्थिति थी वो ये थी कि गवर्नर जनरल और गवर्नर की जो विशेष शक्तियाँ थीं, वो इतनी एनलार्ज थीं, वो इतनी विस्तृत थीं कि वित्त पर असली नियंत्रण ना तो मंत्रियों का था और ना ही विधानमंडल का, बल्कि गवर्नर जनरल और गवर्नर का ही बना हुआ था। दूसरे, भारत सरकार की मुद्रा और नोट संबंधी जो नीति थी, वो रिज़र्व बैंक के नियंत्रण में थी और रिज़र्व बैंक का गवर्नर भारत के गवर्नर जनरल के द्वारा ही नियुक्त किया जाता था। और उसी के प्रति उत्तरदायी होता था। गवर्नर जनरल की ये विशेष ज़िम्मेदारी थी कि वो भारत की वित्तीय स्थिरता और साख की रक्षा करे और इसलिए वह वित्त मंत्री के किसी सुझाव पर भी निषेधाधिकार का प्रयोग कर सकता था। तीसरा जो हम इसमें सेलिएंट फीचर देखेंगे संरक्षणों और रक्षा कवचों के संदर्भ में, वो ये था, गवर्नर जनरल की विशेष जिम्मेदारियाँ और व्यक्तिगत निर्णय की शक्तियाँ। 1935 के एक्ट में हम यदि देखें तो गवर्नर जनरल और गवर्नर की विशेष जिम्मेदारियों की एक लंबी सूची हमें देखने को मिलती है और इनका बहाना लेकर के गवर्नर जनरल तथा गवर्नर अपने उत्तरदायी मंत्रियों के कार्यों में अनड्यू इंटरफेरेंस कर सकते थे। अल्पमत, सार्वजनिक सेवाएँ, देसी रियासतों के शासक और अंग्रेज़ों के आर्थिक हितों की रक्षा के लिए ये लोग किसी भी प्रकार की कोई भी कार्यवाही कर सकते थे और भारत की प्रतिरक्षा के लिए किसी भी प्रकार का कोई भी कदम उठा सकते थे। इन सब हितों की रक्षा करना विशेष ज़िम्मेदारी के रूप में माना गया था। जब गवर्नर जनरल तथा गवर्नर अपनी व्यक्तिगत निर्णय की शक्तियों का प्रयोग करते थे तो वे मंत्रियों से परामर्श तो करते थे, परंतु उनकी सलाह पर अमल करना या उन्हें स्वीकार करना, उन्हें रिजेक्ट करना, ये सब चीज़ें उनकी अपनी इच्छा के ऊपर निर्भर था। जब गवर्नर जनरल अपनी व्यक्तिगत निर्णय की शक्तियों का प्रयोग करता था तो वह भारत सचिव के अधीन होता था और उसके डायरेक्शंस और इंस्ट्रक्शंस का पालन करना पड़ता था। जब गवर्नर अपनी व्यक्तिगत निर्णय की शक्तियों का प्रयोग करता था तो वह गवर्नर जनरल तथा भारत सचिव दोनों के अधीन होता था और उसे इनके निर्देशों का, इनके इंस्ट्रक्शंस का पालन करना पड़ता था। तो भारत पर जो पूरा का पूरा नियंत्रण था, वह भारत सचिव के द्वारा बना रहा। नेक्स्ट जो इसमें हम रिजर्वेशन देखते हैं वो ये कि गवर्नर जनरल और गवर्नर की कार्यकारिणी और कानूनी शक्तियाँ इतनी विस्तृत थीं कि उत्तरदायी मंत्रियों के मार्ग में हर तरह से ये रोड़ा अटका सकते थे और उत्तरदायी शासन को ये सारहीन बना सकते थे। लास्ट हम लोग लेंगे प्रांतों में संविधान की विफलता। 1935 के अधिनियम में सेक्शन 93 के अनुसार गवर्नर गवर्नर जनरल की आज्ञा से किसी भी समय एक्ट की विफलता की घोषणा करके अपने हाथ में प्रांतीय शासन ले सकते थे। अब इनकी हमें जो कमियाँ देखने को मिलती हैं, इन safeguards की, वो ये है कि जितने भी रक्षा कवच और संरक्षण संविधान में रखे गए थे 1935 के अधिनियम के माध्यम से, उन सब का उद्देश्य भारत के बढ़ते हुए राष्ट्रवाद को रोकना था। इसीलिए अंग्रेज़ों ने देशी रियासतों के शासकों, अल्पमतों और सार्वजनिक सेवाओं के साथ गठजोड़ करके ब्रिटिश साम्राज्यवाद को दृढ़ करने की कोशिश की। परिणाम स्वरूप पंडित नेहरू ने तो कह भी दिया कि 1935 के एक्ट में हमें ब्रेक देखने को मिलता है, जिसको आगे चलाने के लिए कोई इंजन नहीं था। नेक्स्ट टर्म पर अपन दूसरी विशेषता लेंगे 1935 के अधिनियम की। Thank you.